तो हलो फ्रेंज फिर सापको स्वागत है मेरे एक नई वीडियो में तो फ्रेंज आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि अगर आपके पास OnePlus का मोडल है या फिर OnePlus का कोई भी मोडल का मोडल है तो आप उसमें अपना notification sound को कैसे चेंज करोगे तो फ्रेंज अगर आ YouTube वीडियो का notification सबसे पहले आप तक बहुत सके चलिए फ्रेंज वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसके लिए फ्रेंज आपको सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है जैसे सेटिंग को ओपन करोगे तो आपके समनी कुछ इस तरह का नया पेज ओपन हो जाएगा उसके करना यहां पर एक option देखने को मिल जाता है sound and vibration तो फ्रेंज आपको sound and vibration वाले option में simply क्लिक करना जैसे क्लिक करोगे फ्रेंज तो इस तरह करना पेज आएगा यहां फ्रेंज साउंड से related all option आपको देखने को मिल जाता है उसके बाद आपको simply थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करन करना है और जैसे इस्कॉल करेंगा फ्रेंज यहां पर आपको इक option देखने को मिल जाता है notification sound तो फ्रेंज आपको क्या करना है यहां इस sound option में click करना है और friend आप देख सकते हैं यहां पर आपको बहुत सरा option देखने को मिल जाता है यानि कि बहुत सरा आपको notification का sound मिल जाता है जो आप रख सकते हैं अपने notification का option में तो simply यहां से आपको जो पसंद हो वो आप एक select करके notification में set कर सकते हैं उसके बाद friends यहाँ पर आपको अगर अपना कोई notification sound है जो आपने डाउनलोड कर रखा है उसको आपको set करना है तो friends यहाँ पर आपको एक option मिल जाता है on this device तो simply आपको इस option में क्लिक करना जैसे आप क्लिक करोगे तो friends आप जो भी song डाउनलोड करके रखे हैं जो भी music डाउनलोड करके रखे हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और यहाँ से आप उसे अपना notification में set कर सकते हैं और friends अगर आपको कोई डाउनलोड नहीं क किया हुआ है फिर भी आपको चेंज करना तो system से आपको यहाँ पर मिल जाता है जो आप अपना हिसाब से चूज कर लीजिए और यहाँ से आप से अपने notification में set कर सकते हैं तो यहाँ से किसी को भी आप से आपको चेंज कर सकते हैं तो friends I hope आपको वीडियो पसंद आया है वीडियो पसंद आया तो फ्रेंज वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरू किजिए मिलते हैं आपके साथ ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में तब तक कि रियें बाबाई